नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि बैसाख माह में कौन से ऐसे कार्य करें तो संकट से मुक्त होकर सुखी पाएँगे। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। बैसाख या वैशाख माह हिंदू कैलेंडर के अनुसार वर्ष का दूसरा माह होता है। इस महीने गंगा उपासना, वरुथिनी एकादशी, मोहिनी एकादशी, अक्षय तृतीया, वैशाख पूर्णिमा जैसे महत्वपूर्ण त्यौहार और व्रत आदि मनाए जाते हैं। इस माह की भी पुराणों में महिमा का वर्णन है। आओ आइए जानते हैं कि ऐसे कौन से कार्य हैं जो हमें वैशाख माह में करने से सुख मिलता है। पहले हम इसका महत्व जान लेते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इसी माह से त्रेता युग का आरंभ हुआ था। इसी वजह से इसका धार्मिक महत्व बढ़ जाता है। इस महीने में, इस महीने को माधव नाम से भी जाना जाता है। माधव विष्णु का एक नाम है। इस माह में विष्णु भगवान की पूजा का खास महत्व है। वैशाख अमावस्या पर क्या करें, चलिए जानते हैं। धर्म, कर्म, स्नान दान और पितरों के तर्पण के लिए अमावस्या का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। काल सर्प दोष से मुक्ति पाने के लिए भी अमावस्या तिथि पर ज्योतिषीय उपाय किए जाते हैं। पितरों की आत्मा की शांति के लिए तर्पण एवं उपवास करें और किसी गरीबी व्यक्ति को दान दक्षिणा दें। अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ पर सुबह जल चढ़ाना चाहिए और संध्या के समय दीपक जलाना चाहिए। इस दिन जलाशय या कुंड आदि में स्नान करें और सूर्य देव को अर्घ देकर बहते हुए जल में तिल प्रवाहित करें। दक्षिण भारत में वैशाख अमावस्या पर शनि जयंती मनाई जाती है। वैशाख अमावस्या पर शनि जयंती भी मनाई जाती है, इसलिए शनि देव तिल, तेल और पुष्प आदि चढ़ाकर शनि देव की पूजन करनी चाहिए। पूरे माह विष्णु की पूजन करनी चाहिए। वैशाख मास में भगवान विष्णु की पूजा का विधान है। इस दौरान भगवान विष्णु की तुलसी पत्र से माधव रूप की पूजा की जाती है। स्कंद पुराण के वैष्णव खंड के अनुसार ना माधव समो मासो न कृतेना युगम समम, ना च वेद समम शास्त्रम, न तीर्थम गंगया समम। अर्थात माधव मास यानी वैशाख मास के समान कोई मास नहीं है। सतयुग के समान कोई युग नहीं है। वेदों के समान कोई शास्त्र नहीं है और गंगा जी के समान कोई तीर्थ नहीं है।
इस माह के दौरान आपको ओम माधवाय नमः मंत्र का नित्य ही कम से कम ग्यारह बार जप करने चाहिए। साथ ही भगवान विष्णु के केशव हरि गोविंद, त्रिविक्रम पद्मनाभ, मधुसूदन, अच्युतम और हृषीकेश नाम का भी ध्यान करें। उन्होंने पंचामृत का भोग लगाएँ और उस पंचामृत में तुलसी पत्र डालना बिल्कुल न भूलें। साथ ही उन्हें सफ़ेद या पीले फूल अर्पित करने चाहिए। इससे आपके करियर में, नौकरी में, व्यापार में तरक्की होगी। इससे जीवन में कभी भी कोई संकट नहीं आएगा और दाम्पत्य जीवन भी सुखमय व्यतीत होगा। वैशाख माह में भूमि पर ही शयन करना चाहिए, यानी सोना चाहिए और एक ही समय भोजन करना चाहिए। इससे सभी तरह के रोग और शोक मिट जाते हैं। वैशाख माह में नया तेल लगाना मना है। इस माह में तेल व तली भुनी चीज़ों से परहेज करना चाहिए। आप बेल खा सकते हैं। वैशाख मास में तेल लगाना, दिन में सोना, कांस्य के पत्र में पात्र में भोजन करना, खाट पर सोना, घर में नहाना, निषिद्ध पदार्थ खाना, दो बार भोजन करना तथा रात में खाना, यह आठ बातें त्याग देना चाहिए। इसके साइंटिफिक रीजन भी हैं। इसके बारे में हम अगली वीडियो में चर्चा करेंगे। बैसाख कथा का श्रवण करें और गीता का पाठ करें। अब हम पौराणिक कथा जान लेते हैं। वैशाख में जो हमें कथा सुननी चाहिए कि आखिर इतना वैशाख मास क्यों महत्वपूर्ण है, तो चलिए कथा शुरू करते हैं। प्राचीन समय में धर्मवर्ण नाम के एक द्विज हुआ करते थे। वे बहुत ही धर्मपरायण थे। एक बार उन्होंने किसी महात्मा के मुख से सुना कि कलयुग में भगवान विष्णु के नाम स्मरण से ज्यादा पुण्य किसी भी कार्य में नहीं है। धर्मवर्ण ने इस बात को आत्मसात कर लिया और संसारिक जीवन छोड़कर संन्यास लेकर भ्रमण करने लगा। एक दिन भ्रमण करते हुए वह पृथ्वीलोक में पहुंचा। वहां धर्मवर्ण ने देखा कि उनके पितर बहुत कष्ट में हैं। पितरों ने बताया कि उनकी ऐसी हालत तुम्हारे संन्यास के कारण हुई है, क्योंकि अब उनके लिए पिंडदान करने वाला कोई शेष नहीं है। यदि तुम वापस जाकर गृहस्थ जीवन की शुरुआत करो तो संतान उत्पन्न करो तो हमें राहत मिल सकती है।
साथ ही वैशाख अमावस्या के दिन विधि विधान से पिंड दान करो। धर्मवर्ण ने उन्हें वचन दिया कि वह उनकी इच्छाओं की पूर्ति अवश्य करेगा। इसके बाद धर्मवर्ण ने संन्यासी छो, जीवन छोड़कर पुनः संसारिक जीवन को अपनाया और वैशाख अमावस्या पर विधि विधान से पिंड दान कर अपने पितरों की मुक्ति दिलाई। चलिए अब हम जानते हैं कि वैशाख माह में कौन से ऐसे पाँच चीज़ों का दान करने से हमारे घर में धन्य धान की होती है बढ़ोतरी और मिलती है सुख समृद्धि और घर में कला हट जाते हैं, परिवार की सुख शांति बनी रहती है। जैसा कि हम जानते हैं, वैशाख माह में स्नान दान का काफ़ी अधिक महत्व है। अगर आप इन पाँच चीज़ों का दान देना महत्वपूर्ण मानते हैं तो इनका दान करने से सुख सौभाग्य की प्राप्ति होगी, साथ ही कुंडली में ग्रहों की स्थिति सही हो जाएगी। मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु का सबसे प्रिय माह है। इसी कारण इस पूरे माह में भगवान विष्णु की पूजा करने से हर तरह की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। इस माह गंगा स्नान करने के अलावा दान करने का विशेष महत्व है। माना जाता है कि वैशाख माह में दान देने से जातक को हर तरह के पाप से मुक्ति मिल जाती है। इसके साथ ही एक हाथ से दिया गया दान हज़ारों हाथों से दिए गए दान के बराबर लौट कर आता है। जानिए, वैशाख माह में किन चीज़ों का दान देने से मिलेगा दुगना फल। सबसे पहले है तिल। जी हाँ, वैशाख मास में तिल का दान करना बेहद शुभ माना जाता है। वैशाख माह में भगवान सूर्य और विष्णु भगवान की पूजा करने के बाद तिल जल में प्रवाहित करने से लाभ मिलेगा। इसके अलावा तिल या इससे बनी वस्तुओं का दान देने से दुगना लाभ आपको मिलेगा। इससे आपके पितरों का भी आशीर्वाद मिलेगा। वैशाख माह में फलों का दान करने का भी महत्व है। इस महीने में अधिक मात्रा में आम आने लगते हैं। ऐसे में आप इस फल का दान दे सकते हैं। वैशाख माह में गुड़ का दान महादान माना जाता है। गुड़ का दान करने से आपकी कुंडली में सूर्य की स्थिति मज़बूत होगी, जिसके कारण आपको करियर में ऊंचाई मिलेगी। इसके साथ ही समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, इसलिए आप गुड़ या फिर इससे बनी चीज़ों का दान कर सकते हैं। अगला चीज़ है सत्तू। जी हाँ, वैशाख माह में सत्तू का दान देना लाभकारी माना जाता है। सत्तू का संबंध ग्रहों के राजा सूर्य और गुरुदेव बृहस्पति से है, इसलिए इस माह सत्तू का दान देने से कुंडली में इन दोनों ग्रहों की स्थिति मज़बूत होती है। इसलिए अपनी श्रद्धा के अनुसार सत्तू का दान देना चाहिए।
वैशाख माह में काफ़ी गर्मी होती है, ऐसे में सबसे ज़रूरी चीज़ होती है जल। ऐसे में आप चाहे तो किसी को दो घड़े जल से भरे हुए भेंट कर सकते हैं। पहला घड़ा पूर्वजों का आशीर्वाद पाने के लिए और दूसरा भगवान विष्णु के नाम पर दान दे सकते हैं। जिस दिन आप घड़े दान करने वाले हो, उस दिन पहले भगवान विष्णु की विधिवत तरीके से पूजन करें। इसके पश्चात आप दान करें। आप चाहे तो किसी जगह पर प्याऊ लगवा सकते हैं। अब हम जानते हैं कि बैसाख महीना 2023 कब शुरू होने वाला है। तो जैसा कि हम जानते हैं, आज यानी कि 6 अप्रैल हनुमान जयंती पर चैत्र महीना समाप्त हो जाएगा। पंचांग के अनुसार चैत्र पूर्णिमा के बाद हिंदू कैलेंडर के दूसरे माह वैशाख की शुरुआत हो जाएगी। यूँ तो दान कभी भी किया जाए, ईश्वर की कृपा से उसका शुभ फल मिलता ही है, लेकिन वैशाख महीने में किए गए दान का विशेष महत्व है। खास तौर पर इस महीने में किए जाने वाले जल दान को लेकर मान्यता है कि जितना पुण्य हर तरह के दान और कई तीर्थों के दर्शन से मिलता है, उसके बराबर पुण्य वैशाख महीने में केवल जल दान से मिल जाता है। इसलिए इस महीने में शिवलिंग पर तुलसी में नियमित रूप से जल चढ़ाना चाहिए। साथ ही राहगीरों के लिए प्याऊ लगवाना चाहिए। श्रीहरि इससे अत्यंत प्रसन्न होते हैं और जातक को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार इस महीने में श्रीहरि का पूजन अभिषेक तो करना ही चाहिए, साथ ही इन दिनों सुबह और शाम दोनों समय नियमित रूप से तुलसी माता के सामने दीपक जलाना चाहिए। मान्यता है ऐसा करने से श्रीहरि और माता तुलसी की कृपा से जीवन में आने वाले सभी तरह के दुख और कष्ट दूर हो जाते हैं। साथ ही सुख समृद्धि और वैभव की प्राप्ति होती है। वैशाख महीने के दौरान पीपल की पूजा जरूर करनी चाहिए। इसके लिए नियमित रूप से सुबह उठकर तांबे का पत्र पात्र ले लें, उसमें गंगा जल, कच्चा दूध, तिल और रौली डाल लें। इसके बाद यह जल पीपल में चढ़ा दें। साथ ही जो भी मनोकामना हो उसे पूरी करने की प्रार्थना करें। मान्यता है कि ऐसा करने से श्री हरि प्रसन्न होते हैं और जातक के जीवन में अगर कोई पीड़ित दोष हो तो वो भी दूर हो जाता है। इसके अलावा पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाकर सात बार परिक्रमा भी जरूर करनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से जातकों की मनोवांछित सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। I hope ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो, आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद हो। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।